This is Dr. Sachin Goswami and I welcome you on my YouTube channel Dr. Sachin Goswami's English classes. दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं थॉमस हार्डी। थॉमस हार्डी के मैं आपके साथ दोस्तों दो या तीन पार्ट में ये सीरीज़ लेकर आया हूं, वो मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं। और दोस्तों, अगर आपने इस सीरीज़ को तैयार कर लिया तो ये मैं कहता हूँ, ये दावे के साथ कहता हूँ कि आप अगर जो आप TGT, PGT, KVS, NVS या फिर यूपी पीजीटी की आप तैयारी कर रहे हैं या फिर कोई भी ऐसा एग्ज़ाम जहां पर थॉमस हार्डी के क्वेश्चंस आते हैं, तो इनसे बाहर पॉइंट्स आने के चांसेस ना के बराबर हैं। तो ध्यान रखना साथियों कि इनमें से ही जो पॉइंट्स हैं, जो क्वेश्चंस मैं आपके साथ डिस्कस करने जा रहा हूं, इनमें से ही आने हैं, क्योंकि ये अलग-अलग सोर्सेज से बनाए गए मेरे खुद के नोट्स के माध्यम से ये मैं पॉइंट्स आपके लिए लेकर आया हूं। और ये वो क्वेश्चंस हैं जो अलग-अलग स्टेट्स में, अलग-अलग एग्जाम्स में जो अक्सर पूछे जाते हैं। इसके अलावा भी मैंने काफ़ी पॉइंट्स अलग से यहाँ पर तैयार करे हैं जो अलग-अलग सोर्सेज से लिए हैं। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं थॉमस हार्डी को। और ये मैं पॉइंट्स टू पॉइंट्स आपको बता रहा हूँ साथियों, और ये मेरे खुद के नोट्स में से हैं, तो इनको समझने की कोशिश करना, और ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा है महत्वपूर्ण होने वाले हैं। अगर आपने ये तैयार कर लिए तो मैं कहता हूँ आपको चारों तरफ भटकने की कोई आवश्यकता नहीं है, क्योंकि बात हम घुमाने फिराने वाली नहीं करेंगे, हम बात करेंगे point to point. Point to point discussion चलेगा, क्योंकि एग्जाम में आपको पॉइंट टू पॉइंट करना है। और बाकी साथियों, अगर आप डिटेल में जैसे इनके नॉवेल्स हैं उनको भी आप उनकी स्टोरीज भी जानना चाहते हैं, तो मैंने अपने इस चैनल पर इनके नॉवेल्स की स्टोरी भी जो है उनकी भी सीरीज चला रखी है, जिसमें मैं कुछ तीन चार नॉवेल्स की जो स्टोरी है वो तो मैं शेयर कर चुका हूँ, और भी मैं आगे चल के उन स्टोरीज़ को शेयर करने वाला हूँ आपके साथ। लेकिन आज हम बात करेंगे पॉइंट टू पॉइंट नोट्स की, point to point discussion of Thomas Hardy. दोस्तों थॉमस हार्डी की बात करें, जैसा कि आप जानते हैं कि एक पेसिमिस्ट नॉवलिस्ट हैं, ये एक निराशावादी उपन्यासकार हैं। निराशा इनके वर्क में झलकती है, चाहे इनका कोई भी उपन्यास क्यों ना हो, चाहे हम द रिटर्न ऑफ नेटिव की बात करें, द मेयर ऑफ कैस्टरब्रिज की बात करें, जूड द ऑब्सक्योर की बात करें, तो सभी उपन्यासों में आपको एक निराशा देखने को मिलेगी। तो एक ऐसी निराशा थॉमस हार्डी के उपन्यासों में झलकती है। तो इस महान कवि, एक निराशावादी कवि, निराशावादी भले ही हो साथियों, एक चीज़ ध्यान रखना, इन्होंने अपनी एक पॉपुलैरिटी जो अपने इस एक डिफरेंट जोन में प्राप्त की, तो वो प्राप्त करना बहुत कठिन होता है। तो थॉमस हार्डी का जो जन्म था साथियों, he was born on second June 1840, Stinsford, Dorset, England. तो डॉर्सेट इंग्लैंड में सेकेंड जून 1840 में इनका जन्म हुआ था। क्वेश्चन कैसे आ सकता है कि इनका जन्म कहाँ हुआ था, तो आपको इतना ध्यान रखना है कि सेकेंड जून 1840 में स्टिन्सफोर्ड डॉर्सेट इंग्लैंड में इनका जन्म हुआ था।
फिर दोस्तों इनकी मृत्यु के बारे में पूछा जा सकता है, तो 11 जनवरी 1928 में जब ये 87 ईयर्स के थे तो डॉर्स्टर डॉर्सेट इंग्लैंड में इनकी डेथ हो गई थी। ये दो पॉइंट्स, बर्थ और डेथ, ये ध्यान रख लेना, ये आपको तैयार करने हैं। अब क्वेश्चन ये पॉइंट हमारा बनता है, Thomas Hardy is known as Wessex novelist. Question exam में क्या आता है, what type of novelist is Thomas Hardy. Thomas Hardy किस प्रकार के उपन्यासकार हैं? तो आपका आंसर होगा साथियों वेसेक्स नॉवलिस्ट, कि एक वेसेक्स नॉवलिस्ट हैं। इसके बाद साथियों Desperate Remedies is Hardy's first novel published in 1871। Desperate Remedies जो है वो हार्डी का पहला उपन्यास है जो 1871 में पब्लिश हुआ था। अब इसमें दो क्वेश्चन आपके यही बन जाते हैं। पहला तो ये कि डेस्परेट रेमेडीज़ जो है वो हार्डी का कौन सा उपन्यास है, तो आपका आंसर हो गया फर्स्ट। और डेस्परेट रेमेडीज़ किसका उपन्यास है, हार्डी, आंसर हो गया दो क्वेश्चन। तीसरा भी बनता है, कब ये पब्लिश हुआ, 1871 में पब्लिश हुआ। तो साथियों मैंने इसी प्रकार के पॉइंट्स आपके लिए बनाए हुए हैं और एक एक पॉइंट में दो दो तीन तीन क्वेश्चंस भी निकल रहे हैं। तो इस तरह से आपको इनको तैयार करना है साथियों। पॉइंट टू पॉइंट स्टडी करो, वो चार वाला चक्कर छोड़ो कि आपका ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पेपर आएगा तो आपको ऑब्जेक्टिव ही तैयार करना है। मैं ये कहता हूँ जब आपको चीज़ें सटीक पता है, एक्यूरेट चीज़ पता है, तो फिर ऑब्जेक्टिव तो अपने आप ही आप निकाल देंगे, चूज़ कर देंगे। जब आपको पता होगा तो फिर तो आपको ऑब्जेक्टिव बस एक नज़र देखेंगे, अच्छा ये है इसका आंसर, और एकदम आप उसको जो है वहाँ पर फिल कर देंगे तो सर्किल को। तो इस तरह से आप आसानी से कर पाएंगे साथियों। तो अगर आपको ये मेरा पैटर्न अच्छा लग रहा हो साथियों, और तो प्लीज़ मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आपने नहीं किया है अभी तक भी। और जब सब्सक्राइब आप चैनल को करें तो please do not forget to press the bell icon to get the regular updates. और दोस्तों अगर आपको ये टॉपिक समझ में आए और अच्छा लगे, और या फिर जो मेरी प्रीवियस वीडियोस हैं अगर आपने देखी हो अच्छी लग रही हो, तो प्लीज़ साथियों वीडियो को भी लाइक कर देना, साथ साथ शेयर और कमेंट भी करना। तो दोस्तों अब हम आगे बढ़ते हैं। God's not his in his heaven and all is wrong in the world. ये जो है, ये जो कॉट है, God's not in his heaven and all is wrong in the world, जो भगवान है वो अपने हेवन में नहीं है और संसार में सब कुछ गलत हो रहा है, सब कुछ गलत है। तो ये थॉमस हार्डी के टेस से ली गई लाइन है, टेस ऑफ द डर्बरविल्स, जो कि इनका एक फेमस उपन्यास है जिसमें टेस की कहानी है। टेस को जिसको एक प्योर वुमेन के रूप में दर्शाया गया है, एक ग्वालन लड़की है, उसकी कहानी है। तो ये दोस्तों ये जो टेस की स्टोरी है, टेस ऑफ द डर्बरविल्स, ये उससे ली गई लाइन है, God's not in his heaven and all is wrong in the world. इसके बाद साथियों, he can describe a scene and colour it with a mood. He can describe a scene and colour it with a mood. वो एक दृश्य को भी, एक छोटे से दृश्य को भी बहुत अच्छी तरह डिस्क्राइब कर सकता है और उसके में मूड को जो है ना कलरफुल बना सकता है। तो दोस्तों ऐसा भी थॉमस हार्डी के बारे में कहा गया है। कोट आता है कि किसके बारे में कहा गया है ये लाइन, तो थॉमस हार्डी के बारे में कही गई है।
Dynast is the last major work of Thomas Hardy. Question क्या आता है? क्वेश्चन ये आ सकता है कि डायनेस्ट किसका वर्क है। पहला क्वेश्चन तो यही बन गया, थॉमस हार्डी का है। थॉमस हार्डी का लास्ट मेजर वर्क कौन सा है? तो आपका आंसर होगा डायनेस्ट। बैथशिबा जो है साथियों, Bathsheba sent the Valentine to Farmer Walwood in Far from the Madding Crowd. Bathsheba को कहाँ भेजा गया? वैलेंटाइन भेजा गया फॉर्मर वॉलवुड के पास, और कहाँ, किस उपन्यास में? Far from the madding crowd में। तो सबसे पहले तो किसको भेजा गया? वैलेंटाइन किसको भेजा गया? फॉर्मर, फॉर्मर वॉलवुड के पास, तो बैथशिबा को भेजा गया। ये क्वेश्चन बनता है। दूसरा, कौन से उपन्यास में? Far from the madding crowd, ये बनता है। तीसरा, far from the madding crowd किसका वर्क है? थॉमस हार्डी का वर्क है। तो इस तरह से एक एक पॉइंट में साथियों आप खुद देखिए कितने क्वेश्चंस बन रहे हैं और सारे ही इंपॉर्टेंट हैं। इस चीज़ को आपको ध्यान रखना है। डायनेस्ट, ये this is one of the major points, this is one of the most important points साथियों। Dynast is a new form of epic drama by Hardy. Dynast क्या है? तो सबसे पहला तो ये क्वेश्चन बनता है डायनेस्ट क्या है? तो न्यू फॉर्म ऑफ एपिक है, एपिक ड्रामा की, और किसके द्वारा? हार्डी के द्वारा। The central theme of Dynast is Napoleonic Napoleon war. जो सेंट्रल थीम है डायनेस्ट की वो क्या है साथियों? वो एक नेपोलियनिक वॉर है। तो नेपोलियनिक वॉर्स की थीम पर आधारित है Dynast. Hardy's Dynast completed in three parts. ये क्वेश्चन ये बनता है कि हार्डी का जो डायनेस्ट है कितने पार्ट में कंप्लीट हुआ? तो आपका आंसर होगा दोस्तों थ्री पार्ट्स में कंप्लीट हुआ। Hardy believed in the philosophy of immanent will. जो हार्डी थे वो इमिनेंट विल की फिलॉसफी में बिलीव करते हैं। सर्वव्यापक जो एक विल होती है, इच्छा शक्ति होती है, उसमें ये बिलीव करते थे जो हार्डी थे। Hardy was essentially an agnostic. Hardy जो थे उनको एक एगोनिस्टिक रूप में जाना जाता था साथियों। तो इसके अलावा God is deliberately merciless by Thomas Hardy. God जो है वो डेलिबरेटली मर्सीलेस है, मतलब दोनों ही पॉइंट आप देखिए, दोनों ही पॉइंट ये दर्शाते हैं कि चाहे हम एगोनिस्टिक्स की बात करें या फिर गॉड इज डेलिबरेटली मर्सीलेस की बात करें, दोनों ही पॉइंट ये दर्शाते हैं कि हार्डी जो थे वो भगवान में विश्वास नहीं करते थे, उनका मानना था भगवान है ही नहीं, और है भी है तो वो बिल्कुल खुलकर स्वतंत्र रूप से कैसा है, मर्सीलेस है, भगवान के अंदर दया नहीं है, ऐसा थॉमस हार्डी का मानना था साथियों। तो ये आपको पता होना चाहिए। एज फ्लाइज, ये बहुत ही मेजर इंपॉर्टेंट पॉइंट है साथियों, ये तैयार करना है आपको। As flies to the wanton boys are we to the gods, they kill us for their sport.
ये जो लाइन है साथियों, ये लाइन्स हमें शेक्सपियर की याद दिलाती हैं। As flies to the wanton boys, जैसे कि फ्लाइज वॉन्टन बॉयज़ के लिए हैं, ठीक है, wanton boys as we are to the gods, और हम भगवान के लिए, they kill us for their sports, वो हमें अपने खेल के लिए मार देते हैं। Quoted from Shakespeare's work King Lear, said by Gloucester. ये किंग लियर के फेमस वर्क, ये शेक्सपियर के फेमस वर्क किंग लियर से ली गई हैं, जो कि ग्लाउस्टर के द्वारा कही गई थी। और ये ध्यान रखना साथियों, ये हार्डी ने टिस ऑफ द डर्बर विल्स, जो हार्डी का उपन्यास है, उसमें एडॉप्ट किया है, उसमें इन लाइंस को लिया है। तो कितने क्वेश्चंस तैयार होते हैं साथियों? सबसे पहला तो ये क्वेश्चन तैयार होता है, ये जो मेन सोर्स है जो as flies to the wanton boys, कहाँ से है ये? ये शेक्सपियर के किंग लियर से है। किसने कही थी? ग्लाउस्टर ने कही थी। इसके बाद ये किसने इन लाइंस को अपने उपन्यास में लिया? तो हार्डी ने लिया। कौन से उपन्यास में लिया? टिस ऑफ द डर्बरविल्स में लिया। इस तरह से आपको ये तैयार करना है साथियों। Happiness is but an occasional episode in the general drama of pain. जब हार्डी की बात हो साथियों और एग्जाम्स में हार्डी के क्वेश्चन हो और ये पॉइंट ना आए, ऐसा होना तो नामुमकिन सा लगता है। और ये पॉइंट तो जनरली पूछा जाता है हार्डी के बारे में। Happiness is but an occasional episode in the general drama of pain. जो हैप्पीनेस है वो एक ओकेजनल एपिसोड होती है जनरल ड्रामा ऑफ पेन में। ये साथियों थॉमस हार्डी के द मेयर ऑफ कैस्टर ब्रिज से ली गई लाइन है। थॉमस हार्डी के the mayor of Casterbridge, ये चीज़ ध्यान रखनी है आपको। Hardy was awarded with the award of order of merit. ये क्वेश्चन आता है कि हार्डी को किस अवार्ड से नवाजा गया, तो आपका आंसर होगा ऑर्डर ऑफ मेरिट। इसके बाद साथियों Hardy's title far from the madding crowd is taken from Thomas Gray's elegy, elegy written in a country churchyard. ये क्वेश्चन ये बनता है, हार्डी ने जो टाइटल लिया far from the madding crowd, ये कहाँ से लिया? हार्डी ने जो अपने उपन्यास का ये टाइटल लिया far from the madding crowd, ये कहाँ से लिया साथियों? ये थॉमस ग्रे जो कि एक फेमस पोइट हुए हैं, और जो थॉमस ग्रे एक ट्रांजिशनल पोइट इंग्लिश के रहे हैं, उन्हों की एक फेमस एलेजी है, elegy written in a country churchyard, जिसकी लाइन्स साथियों आपको याद हो तो कितनी ब्यूटीफुल लाइंस हैं। एक शोक गीत है जो स्टार्टिंग की लाइंस होती है, the curfew tolls the knell of parting day, the lowing herd slowly over the lea and the ploughman plods towards his home in his weary way, कि जो घंटियों का बजना होता है दिन के समाप्त होने का संकेत देता है, और जो पशुओं का झुंड है वो भी चारा घास से अपने शेल्टर्स की तरफ लौट रहा है, और किसान भी थके थके कदमों के साथ अपने घर की तरफ जा रहा है। वो सुंदर लाइंस जो एलेजी की थी साथियों, तो उसी एलेजी में ये लाइन आई थी far from the madding crowd. तो ये line elegy written in a country churchyard से ली गई है, जिसने हार्डी, जिसको हार्डी ने अपना एक टाइटल के रूप में लिया अपने उपन्यास के far from the madding crowd. ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है साथियों, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, पॉइंट में से एक है।
Giles Winterborne is the hero in Hardy's The Woodlanders. Question ये आता है कि वुडलैंडर्स में से हार्डी का हीरो कौन था? तो गाइल्स विंटरबॉर्न। और गाइल्स विंटरबॉर्न किस उपन्यास में हार्डी का हीरो था? तो ये भी आपको आंसर मिल जाएगा द वुड, द वुडलैंडर्स में। Gabriel Oak is a character in Hardy's Far from the Madding Crowd. Gabriel Oak जो है वो कौन से उपन्यास में है हार्डी के? तो आपका आंसर होगा साथियों Far from the Madding Crowd, वो Far from the Madding Crowd में है। Hardy takes the hint of the title Under the Greenwood Tree from Shakespeare's As You Like It. Hardy जो है वो एक हिंट लेते हैं टाइटल का, Under the Greenwood Tree, Under the Greenwood Tree जो उनके वर्क के लिए, और कहाँ से लिया इन्होंने? From Shakespeare's As You Like It. Shakespeare के एज यू लाइक इट से ये टाइटल लिया गया है साथियों। हार्डी ने इस तरह से टाइटल्स अपने अलग-अलग सोर्सेज से लिए हैं, तो ये चीज़ आपको दिमाग में बिठानी होगी। तो ये जो टाइटल था ये शेक्सपियर के एज यू लाइक इट से लिया गया, Under the Greenwood Tree. The Poems of Past and Present is a poetic collection of Thomas Hardy. जो Poems of Past and Present हैं ये किसका पोएटिक कलेक्शन है? तो आपका आंसर होगा साथियों थॉमस हार्डी। ये थॉमस हार्डी का पोएटिक कलेक्शन है। The famous tragedy of the Queen of Cromwell is the only drama written by Thomas Hardy. और ये एक वर्स प्ले है। ध्यान रखना साथियों कि थॉमस हार्डी ने केवल एकमात्र नाटक लिखा और उस नाटक का नाम क्या है? The famous tragedy of Queen of Cromwell. इतना ध्यान रखना है, the famous tragedy of the Queen of Cromwell. ये एकमात्र इनका ड्रामा है जो कि थॉमस हार्डी के द्वारा लिखा गया और ये एक वर्स प्ले है। क्वेश्चन ये भी आ सकता है किस प्रकार का प्ले है, वर्स प्ले है। और ये famous tragedy of Queen of Cromwell किसके द्वारा लिखा गया? ये थॉमस हार्डी के द्वारा लिखा गया। और क्या है, ये एक नाटक है। इस तरह से कई क्वेश्चन एक पॉइंट में तैयार हो जाते हैं। Hardy's characters are types, types though not without individuality. ये जो हार्डीज के कैरेक्टर्स के जो टाइप्स हैं वो हम, वो अलग-अलग टाइप्स के हैं, लेकिन वो जो है इंडिविजुअलिटी के बिना नहीं है। तो ऐसा स्टेटमेंट किसने कहा हार्डी के कैरेक्टर्स को लेकर? तो ध्यान रखना साथियों जीन ब्रुक्स ने ये स्टेटमेंट दिया था। A Pair of Blue Eyes is Hardy's third novel, but the first to he to bear this name on publication. ये पेयर ऑफ ब्लू आइज जो है ये हार्डी का तीसरा उपन्यास है साथियों, लेकिन ये पहला है जो कि प्रकाशन के रूप में उनको पहल मिली। This was the first of his novels to be serialised between September 1872 and July 1873। ये इनका पहला उपन्यास था साथियों, इनका पहला वर्क था जिसको सीरियलाइज्ड किया गया।
1872 से लेके जुलाई 1873 तक, सितंबर 1872 से जुलाई 1873 के बीच में इसको सीरियलाइज्ड किया गया था इस उपन्यास a pair of blue eyes को। और इनका तीसरा नॉवेल, लेकिन first to bear the name of publication. Question कैसे आ सकता है? सबसे पहला तो पेयर ऑफ ब्लू आइज किसका है? थॉमस हार्डी का है। कौन से नंबर का नोवेल है? तीसरे नंबर का नोवेल है। क्यों, कौन सा उपन्यास उनको सबसे पहले जो है पब्लिकेशन के रूप में गया? तो पेयर ऑफ ब्लू आइज है। और कौन सा उपन्यास उनका 1872 से लेके 1873 तक सीरियलाइज्ड किया गया? वो भी पेयर ऑफ ब्लू आइज है। तो आप खुद सोचिए साथियों, एक एक पॉइंट्स में चार चार पाँच पाँच क्वेश्चंस निकल रहे हैं। तो क्वेश्चंस तैयार करने आपके लिए अच्छे हैं या फिर ये पॉइंट्स तैयार करने अच्छे हैं? और दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि TGT PGT ENGLISH के इसी प्रकार के मैंने ये नोट्स तैयार करे हैं और जल्द ही मार्केट में मेरी बुक भी आने वाली है साथियों। तो अगर आपको वो बुक चाहिए तो मुझे बता देना, जैसे ही पब्लिश होती है तो मैं आपको उससे अवेयर कर दूंगा साथियों, और लॉकडाउन के बाद उसको पब्लिश करा दिया जाएगा। Hardy's Wessex appears in his 13 novels and 47 short stories. Hardy का जो वेसेक्स है साथियों वो उसके 13 उपन्यासों में आता है और 47 शॉर्ट स्टोरीज में आता है। देखिए कितना इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि हार्डी का जो वेसेक्स है वो कितने उपन्यासों में आता है हार्डी के, तो 13 नॉवेल्स में आता है और 47 शॉर्ट स्टोरीज में हार्डी का ये जो वेसेक्स है ये देखने को मिलता है। Under the Greenwood Tree, a rural painting of the Dutch school is Hardy's second novel, published anonymously in 1872. ये अंडर द ग्रीनवुड ट्री जो था ये एक रूरल पेंटिंग है एक डच स्कूल की, हार्डी का ये सेकंड नॉवल है जो कि एनोनिमसली पब्लिश हुआ था साथियों, एक बेनाम से पब्लिश हुआ था 1872 में, मतलब जो नेम को हम चेंज करके दूसरे रूप में हम प्रस्तुत करते हैं। It was the first of his great series of Wessex novels. उनकी जो वेसेक्स नॉवेल्स की सीरीज थी उनमें ये फर्स्ट था साथियों। तो ये भी आपको ध्यान रखना है कि फर्स्ट कौन सा था वेसेक्स नॉवेल्स की सीरीज में, अंडर द ग्रीनवुड ट्री था। Hardy wanted to keep its name the Mellstock Quire. Hardy इसका नाम द मेलस्टॉक क्वेर रखना चाहते थे, but finally he chose the title taken from a song in Shakespeare's As You Like It, act second scene fifth. यहाँ पर लेकिन फाइनली उन्होंने इसका टाइटल जो चूज़ किया वो शेक्सपियर के नाटक एज यू लाइक इट से चूज़ किया। एक्ट सेकंड सीन फिफ्थ में जो कि एक सॉन्ग आया था अंडर द ग्रीनवुड ट्री, उससे लेकर इन्होंने ये टाइटल लिया साथियों। तो देखिए कितने क्वेश्चंस यहाँ पर तैयार होते हैं। अंडर द ग्रीनवुड किसका है? थॉमस हार्डी का है। ये क्या है? ये रूरल पेंटिंग है डच स्कूल की। इसके अलावा हार्डी का सेकंड पब्लिश्ड एनोनिमसली नॉवल है 1872 में जो पब्लिश हुआ। हार्डी के जो वेसेक्स नॉवेल्स है उसमें फर्स्ट सीरीज है ये। और हार्डी इसका नाम क्या रखना चाहते थे? मेलस्टॉक क्यूर रखना चाहते थे, लेकिन फाइनली उन्होंने इसका नाम क्या चूज किया? Under the Greenwood Tree use किया। और कैसे चूज किया? As You Like It act second scene fifth से प्रेरित होकर किया।
तो ये साथियों सोचो एक एक पॉइंट में कितने कितने क्वेश्चंस बनने हैं, 4 5 6 7, तो इतने क्वेश्चंस आपके एक एक पॉइंट्स में तैयार मैंने कराने की कोशिश की है। उम्मीद है कि आपको मेरे ये जो पैटर्न है, मेरे जो नोट्स हैं पसंद आ रहे होंगे। तो साथियों अगर आपको नोट्स पसंद आ रहे हैं तो प्लीज़ वीडियो को ज़रूर लाइक कर दें और चैनल अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर दें। और साथियों अगर जो आप बुक भी लेना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में मुझे मैसेज जरूर करें कि सर हमें आपकी बुक्स चाहिए, तो जैसे ही पब्लिश होती है बुक मैं आपको इसके से अवेयर कर दूंगा। और साथियों मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि ये वैसे तो मैं मोर देन 50 बुक्स में लिख चुका हूँ साथियों, जो कि यूजी पीजी लेवल की हैं, बी और एम इंग्लिश लिटरेचर की हैं, क्योंकि 15 वर्ष से ज़्यादा का अनुभव मेरा डिग्री कॉलेज में पढ़ाने का है। और साथियों अब जो मैं ये बुक लिखने वाला हूँ ये बुक आपके TGT PGT की बुक होगी, तो ये आपके लिए बहुत बेनिफिशियल होगी। तो इस पर मैं ये किताब निकाल रहा हूँ और ये उम्मीद है कि आपको ये बुक पसंद आएगी। तो दोस्तों अगर आपको वो बुक भी चाहिए तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना, और बाकी तो मैं आपको नोट्स से स्टडी करा ही रहा हूँ। A pure woman faithfully presented, a pure woman faithfully presented ये किसके बारे में कहा गया है साथियों? ये टेस के बारे में कहा गया है, जो कि उनकी मुख्य किरदार थी टेस ऑफ द डर्बरविल्स, डर्बरविल्स उपन्यास में। The Dynast, a drama of Napoleonic war is a closet drama. जो डायनेस्ट है जो किस पर आधारित है? नेपोलियनिक वॉर पर आधारित है। कैसा ड्रामा है? क्लोजेट, क्लोजेट ड्रामा है। और क्लोजेट ड्रामा क्या? A new form of epic drama जिसको बोलते हैं, और ये हार्डी के मेजर वर्क्स में से एक है। In 1923 Hardy published a second verse play. 1923 में हार्डी ने सेकंड वर्स प्ले पब्लिश किया और the famous tragedy of Queen Cromwell based on the romance of Tristan and Isolde. तो ये एक रोमांस बेस्ड इनका वर्स प्ले था और ये किस पर था? Famous tragedy of Queen Cromwell पर आधारित था। और कब पब्लिश हुआ? 1923 में पब्लिश हुआ और सेकंड वर्स प्ले ये हार्डी का माना जाता है साथियों। To find beauty in ugliness is the province of the poet. To find beauty in ugliness is the province of the poet. Ugliness में भी जो ब्यूटी प्राप्त कर लेना, मतलब कहते हैं ना कि एक बदसूरती में भी सौंदर्यता को प्राप्त कर लेना ये कवि का सौभाग्य होता है। तो ये ऐसा किसने कहा? ये थॉमस हार्डी ने कहा था साथियों। I am weak as thou and bare, no man can change the common lot to rare. I can hope health love friends escape, in full of three can dream thou find joys seldom yet attained by humankind. ये हार्डी ने कहा था साथियों। एन अनबॉर्न, जो एन अनबॉर्न पॉपर चाइल्ड में ये कहा गया था, ये स्टेटमेंट, ये कॉट जो है ये हार्डी की है। Work hard and be poor, do nothing and get no more. Of course poets have morals and and manners of this own of this own and custom is no argument with them. I have seldom known a man cunning with his brush who was not simple with his tongue. तो ये दोस्तों ये हार्डी का, थॉमस हार्डी का था और ये जो लाइंस थे ये ली गई हैं द हैंड ऑफ एथी ब्रेटा, ब्रेटा से ये लाइन ली गई हैं। तो ये साथियों ये भी हार्डी के ही पॉइंट है। इसके बाद justice was done and the president of the immortals, ये हार्डी के टेस ऑफ द डर्बरविल से लिया गया है। मतलब justice was done and the president of the immortals को कहा गया है, ये स्टेटमेंट दिया गया है साथियों टेस ऑफ द डर्बरविल्स के बारे में। Loving is misery for women always, I shall never forgive God for making me a woman, and dearly am I beginning to play, beginning to pay for the honour of owning a pretty face. ये साथियों ये हार्डी के far from the madding crowd से ली गई फेमस लाइन है, loving is misery for women always, I shall never forgive God for making me a woman, and dearly am I beginning to pay for the honour of owning a pretty face. ये हार्डी के फेमस उपन्यास far from the madding crowd की लाइन है। Love is a possible strength in an actual weakness, marriage, marriage transforms a distraction into a support. ये भी हार्डी के far from the madding crowd से फेमस लाइंस ली गई हैं साथियों। It is difficult for a woman to define her feelings in a language. ये बहुत डिफिकल्ट है एक वुमेन को वो अपनी फीलिंग्स को लैंग्वेज में डिफाइन करे, which is chiefly made by man to express theirs. तो ये हार्डी के far from the madding crowd से ली गई लाइंस है साथियों। तो उम्मीद है दोस्तों कि आपको जो ये फर्स्ट पार्ट में लेकर आया थॉमस हार्डी का, जिसमें हार्डी के मुख्य पॉइंट्स को मैंने आपके सामने डिस्क्राइब किया, कि उम्मीद है कि आपको ये सभी पॉइंट्स पसंद आए होंगे। और दोस्तों अगर आपको मेरे पॉइंट्स पसंद आए और आप सेकंड पॉइंट्स भी, जो सेकंड पार्ट है इसका, वो भी आप देखना चाहते हैं तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट करके बताइए कि सेकंड पार्ट में आपके लिए बनाऊं या ना बनाऊं। और दोस्तों अगर आपको वास्तव में वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जो है लाइक ज़रूर कर देना, अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना अगर ना किया हो। और please do not forget to press the bell icon to get the regular updates. Thank you very much. Yours doctor Sachin Goswami.